इसका एक ही तरीका है कि लोग अधिक से अधिक डिजिटल प्लेटफॉर्म का उप्योग करें या अंचलों का चक्कर लगाने के या अभिलेखागारों का चक्कर लगाने के पहले इन ऑनलाइन जो दस्तावे जो प्लब्ध हैं उनको देखने हैं आप किसी दिचवलिये के चक्कर में या किसी अनिख्या ब्रक्ति के बहतावे में आने के बहतर हैं कि आप आप उनलाइन प्रेटफॉर्म का उप्योग करें कि जो भ्रम फैलाया जा रहा है कि सरकार आपकी जमीन छीन लेगी ले लेगी ये बिल्कुल ही बेतुका है आप सो गोशना समर्पित करें और सर्वे की प्रक्रिया में भाग लें अभी इस प्रक्रिया में तीन बार सुनवाई होगी आपके हित के लिए ही इतना बड़ा कदम सरकार उठा रही है और इसको सकारात्मक रूप में देखें और सर्वे की प्रक्रिया में बढ़ चड़ कर भाग देखें। ज़ियादा सुविधा हो लोगों को भागदौर न करना पड़े। इसका एक ही तरीका है कि लोग अधिक से अधिक डिजिटल प्लेटफॉर्म का उप्योग करें। वर्तमान समय में राजस्विभाग ने लगबग राजस्व से संबंदित 15 करोड पन्नों को सकैन करा करके ऑन-लाइन उपलब्द कराया है। और इस बिहार राजजी के लगबग 35,000 गाओं के कडेश्टल सर्वेख खतियान उपलब्द है। इसके अलावा जो जमाबंदी आज चल रही है उस पूरी की पूरी जमाबंदी ऑन-लाइन उपलब्द है। तो उसमें लोगों को यह करना होगा कि वे बजाए अंचलों का चक्कर लगाने के या अभिलेखागारों का चक्कर लगाने के पहले इन ऑन-लाइन जो दस्तावेज उपलब्द हैं उनको देख लें। मुझे लगता है कि 80-90 प्रसत मामलों में लोगों को दस्तावेज यहां पर मिल जाएंगे जैसे इसी प्रकाजे से निवंदन है। निवंदन के काग्याद यह आजकल ऑन-लाइन मध्यम से उपलब्द हो जाते हैं। तो मैं बार-बार लोगों से अपील करूँगा कि आप किसी बिचौलिये के चक्तर में या किसी अनित्या व्यक्ति के बहकावे में आने से बहतर है कि आप ऑन-लाइन प्रेटफॉर्म का उप्योग करें और जो दस्तावेज ऑन-लाइन उपलब्द हैं उनको डाउनलोड करक जैसा कि जो सर्वेच्छन है 45 सज्जार के लगवागाओं में चल रहा है एक बहुत बड़ा मतलब इसको कहें है इतना बड़ा से पहले काफी लंबे अर्सा पहले हुआ तो किस तरसे की चुनोतियां आप देख रहे हैं ऐसे में जिस तरसे विवादित भूमी भी बहुत है देखे सर्वेच्छन जो है यह बहुत बड़ी चुनोति इसलिए है ना क्योंकि यह राजी के लगबग प्रतेक व्यक्ति को कहीं कहीं टच करता है हर व्यक्ति का हर परिवार का कोई ने कोई भूमी जमीन कहीं किसी ने किसी गाउं में है अब उसमें बहुत सारी लोगों के परिवार में एकमत नहीं है उनके अंदर भी अलग अलग विशार है और उनमें भी कोई समझावता नहीं रहता है यह सब जो चीजें है उसके कारण यह पूरा जो अभियान है वो थोड़ा कठिन है लेकिन सरकार जो है पूरी तरीके से प्रतिबद्ध है कि हम इस अभियान को अभी चलाएंगे लोगों से उनके दस्तावेज प्राप्त करेंगे सत्यापित करेंगे अगर कोई बहुत कॉम्प्लेक्स है नहीं है सरकार किसी की जमीन लेने नहीं जा रही है और वैसे भी सर्वे की प्रक्रिया में मातर दस्तावेज का स्रिजन होता है मतलब दो पैलाया जा रहा है कि सरकार आपकी जमीन चीन लेगी ले लेगी ये बिल्कुल ही बेतुका है ऐसा कुछ भी होने नहीं जा रहा है दूसरा बहुत सारे लोग इसलिए संशेगे सिटी में हैं कि उनके पास परियाप्त काग्यात में है तो हम लोगोंने बार बार कहा है कि उसको लगाते हुए आप सो घोशना समर्पित करें और सर्वे की प्रक्रिया में भाग लें अभी इस प्रक्रिया में तीन बार सुनवाई होगी तो अगर सुरुवात में अगर कहीं कोई दिक्कत होती भी है आपके पास कुछ काग्यात की कमी है या गल्की से आपकी भूमी ज उसके पश्चाट फिर से आदेश रिवाईज भी हो सकता है तो कई तरीके की सुनवाई की उसर इसमें मिले हुए है लोगों को अगर काग्यात नहीं है तो भी घबराना नहीं है सरकार किसी की जमीन लेने नहीं जा रही है यहां लक्ष के वल यह है कि हम कैसे काग्यातों को अध्यतन करें अब जो लोग भरम फैला रहे हैं उनका वेस्टेड इंट्रेस्ट हो सकता है हो सकता है उनको जमीनों के मामले में उन्होंने अपना कोई दुकान खोल रखा हो और वो चाहते हो कि रिकार्ड हो ऐसा ही जो है वो मिसमैनेज रहे और इसपष्ट रहे क्योंकि जह कारात्मक रूप में देखें और सर्वे की प्रक्रिया में बढ़ चड़ कर भाग लें